Forbesganj NH 77 के रामपुर ओवरब्रिज के पास हीरो कंपनी के बाइक शोरूम GM motor से कुछ अज्ञात अपराधियों द्वारा लाखों की चोरी की घटना को अंजाम दिया गया। जानकारी के मुताबिक सभी कर्मचारी शाम को शोरूम के सभी दरवाजों को ताला लगाकर घर चले गए। इसके बाद जब सुबह सुबह कर्मचारी मोहम्मद शोरूम को खोलने के लिए आया तो शोरूम की हालत देखकर दंग रह गया। चोर शोरूम के पीछे की ग्रिल तोड़कर अंदर घुसे और सभी अलमारियों के ताले तोड़कर उसमें रखा कैश और सारा सामान लेकर चलते बने। आनन फानन में चोरी की घटना की सूचना police को दी गई। वहीं शोरूम के मालिक अमित शर्मा ने कहा कि चोरों ने गले में रखे 6,72,000 रुपए के साथ शोरूम में रखे जरूरी दस्तावेज तक नहीं छोड़े। उन्होंने कहा कि शोरूम के पीछे सीसीटीवी कैमरा भी नहीं लगा हुआ है, जिससे चोर पकड़ में नहीं आया।
उसमें कैश था 6,72,000।
6,72,000 कैश और
चांदी का सिक्का और एक लैपटॉप, दो गो मोबाइल, मोटा मोटी यही अभी नज़र आ रहा है।
मतलब मिला जुला के 8 लाख का,
और डॉक्यूमेंट, हाँ डॉक्यूमेंट, कुछ डॉक्यूमेंट था एक बैग में, उसी में पैसा भी था, सब कुछ था, उसे ले गया।
तो करीब 8 लाख का मिला जुला के चोरी हुआ।
हाँ हाँ,
किधर से आया था चोर?
पीछे
सीसीटीवी में रिकॉर्ड हुआ है चेहरा?
नहीं, वो उधर पीछे लगा हुआ नहीं है,
और अंदर में?
अंदर में भी खुला हुआ है तो बंद है।
वहीं घटना की जानकारी मिलते ही डीएसपी मनोज कुमार, थाना अध्यक्ष कौशल कुमार समेत अन्य अधिकारी शोरूम पहुंचकर शोरूम के प्रोपराइटर से घटित चोरी की घटना की जानकारी लेकर मामले की गंभीरता से जांच में जुट गए।
करीब 6 लाख की चोरी हुई है। इसमें इनके दोनों गार्ड आगे थे और पीछे से चोरों के द्वारा बांस लगा कर चढ़ करके ग्रिल को तोड़ करके चोरी की गई है। इसमें हम लोग अब इसको अपराधी को चिन्हित करने का प्रयास कर रहे हैं और जल्दी इसकी गिरफ्तारी करके उद्भेदन किया जाएगा और गिरफ्तारी की जाएगी।
सर, सीसीटीवी में कुछ नहीं आया।
हाँ, इन लोग बता रहे हैं कुछ सीसीटीवी इनका कुछ खराब है और कुछ चल रहा है, बाकी हम लोग अवलोकन कर रहे हैं।
police की लाख कोशिशों के बाद भी शातिर अपराधी बेखौफ होकर अपनी करतूतों से बाज नहीं आ रहे। शातिर अपराधियों द्वारा बड़ी चोरी की घटना के बाद police इस चुनौती को समझते हुए गंभीर रूप से जांच में जुट गई। फिलहाल police द्वारा इस वारदात को जल्द से जल्द खुलासा कर अपराधियों को पकड़ने का आश्वासन दिया जा रहा है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Forbesganj से विपुल की रिपोर्ट।